A very good morning to all of you first class students. Today we will learn this and that. This यानी कि यह, that यानी कि वह। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं। यहाँ पे लिखा गया है this is my house और यहाँ पे पिक्चर है और वो यहाँ पे जो लड़का है वो क्या कर रहा है, वो अपना जो घर है वो दिखा रहा है कि this is, वो बोल रहा है ये क्या है, ये मेरा घर है। और यहाँ पे एक लड़का जो है वो यहाँ खड़ा है, उसका घर वो वहाँ पे है और वो क्या लिखे, उसने यहाँ पे सेंटेंस क्या बोला है, that is my house, वह मेरा घर है। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो लड़का है ये पास खड़ा है और उसने क्या सेंटेंस यूज किया है, this is my house, यानी कि यह मेरा घर है। वैसे ही यहाँ पे है that is my house और यहाँ पे लड़का बोल रहा है वह मेरा घर है। आप देख रहे हैं यहाँ पे कि यहाँ पे जो लड़का पास जो खड़ा है, दिस जो है वो इस्तेमाल किया गया है किसके लिए, जहाँ पर जो लड़का है जो घर के पास खड़ा है। और यहाँ पे डैट ही इस्तेमाल किया गया है और यहाँ पे देख रहे हैं कि जो लड़का है वो घर से क्या, क्या है, दूर खड़ा है, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे एक एक मदर है और एक डॉटर है, तो यहाँ पे डॉटर जो है वो बोल रही है this is my mother, ये मेरी माँ है। वैसे ही यहाँ पे जो डॉटर है वो यहाँ खड़ी है और उसकी मदर दूर है और वो, वो कैसे बोल रही है that is my mother, वह मेरी माँ है, ठीक है। यानी कि जो दिस है वो इस्तेमाल किया जाता है जो चीज़ें पास हों। We use this for persons and things which are near. हम दिस किसके साथ इस्तेमाल करते हैं, अगर कोई इंसान हमारे पास हो या कोई चीज़ हमारे पास हो, पर्सन हो गया इंसान, थिंग्स हो गई चीज़ें, तो अगर कोई चीज़ हमारे पास हो या कोई इंसान या पर्सन कोई हमारे पास हो उसके साथ हम इस्तेमाल करते हैं दिस। और अगर कोई चीज़ हमसे दूर हो या कोई इंसान हमसे दूर हो उसके साथ इस्तेमाल करते हैं हम दैट, है ना। जैसे आपने यहाँ पे देखा जो लड़का है उसके घर, जो घर है उसके पास है तो उसके साथ इस्तेमाल हुआ दिस। यहाँ पे जो डॉटर थी उसके पास ही उसकी मम्मा थी, ठीक है, उसके साथ यूज हुआ दिस। वैसे ही यहाँ पे जो लड़का है घर उससे दूर है तो यहाँ पे इस्तेमाल हुआ दैट. और यहाँ पे जो डॉटर है उसकी मदर उससे दूर है तो उसके साथ इस्तेमाल हुआ दैट, है ना। यहाँ पे आपको थिंग्स भी दिखाई दी और यहाँ पे पर्सन भी दिखाई दिए, है ना। तो अब वैसे ही यहाँ पे आपका क्वेश्चन है circle the correct word in the sentence. हमें यहाँ पर दिस और दैट का इस्तेमाल किया गया हुआ है, हमें जो सही है हमें उसके साथ सर्कल करना है उसको। अब यहाँ पे लिखा गया है दिस और that is my watch. अब यहाँ पे बताएं, यहाँ पे दिस लगेगा कि दैट लगेगा। अब ये लड़का बोल रहा है ये मेरी वॉच है। अब ये जो वॉच है वो क्या है, उसकी रिस्ट में है, है ना, उसकी कलाई में है। तो आप देखिए जो वॉच है वो उससे दूर है? नहीं, वो उसके पास है। तो इधर क्या इस्तेमाल होगा? दिस। तो हम दिस को सर्कल करेंगे, तो यहाँ पे क्या आएगा? This is my watch. अब वैसे ही नेक्स्ट में यहाँ पे ये लड़का खड़ा हुआ है और ये क्या बोल रहा है? दिस और that is a big clock. वो देखो, वे देखो, वो बड़ी सी घड़ी है। ठीक है, बिग क्लॉक होगी बड़ी सी घड़ी। अब ये जो लड़का है वो यहाँ पर है और घड़ी देखो उससे कितनी दूर है। अब वो बोल रहा है वहाँ पर देखिए वो बहुत बड़ी सी घड़ी है। तब घड़ी दूर है, देख है ना दूर, तो दूर है तो उसके साथ क्या लगेगा? डैट। तो हम सर्कल किसको करेंगे? डैट को। वैसे ही अब नेक्स्ट है दिस और that is a crow. अब यहाँ पे कौवा है और ये लड़की बोल रही है वे कौवा है। क्रो क्या होता है? कौवा। तो अब वो क्या है? कौवा उससे दूर है, तो यहाँ पे क्या आएगा? डैट. हम डैट को सर्कल करेंगे। अब क्या है? दिस और that is my pet. अब यहाँ पे ये लड़का है, अब यहाँ पे इसके पास क्या है? एक पेट है, उसका एक पालतू जानवर है। ठीक है, तो अब वो बोल रहा है कि ये मेरा पेट है। तो अब यहाँ पे जो पालतू जानवर है उसका, वो उसके पास है, तो यहाँ पे किसको सर्कल होगा? दिस को, क्योंकि वो उसके पास है। I will have this और that cake. अब वो कह रही है वे केक मेरे पास होगा, लेकिन वो उसके पास तो नहीं है, वो क्या है, उससे दूर है। तो यहाँ पे क्या लगेगा? डैट. तो हम डैट को सर्कल करेंगे। अब वैसे ही आपका लास्ट सेंटेंस है I like this और that ice cream. मुझे ये आइसक्रीम बहुत पसंद है। अब यहाँ पे जो लड़का है आइसक्रीम इसके हाथ में, इसके पास है, तो इधर क्या इस्तेमाल होगा? दिस. तो हम दिस को सर्कल करेंगे। आपको याद रखना है जो दिस है वो इस्तेमाल होता है जब कोई चीज़ पास हो, और डैट इस्तेमाल होता है उन चीज़ों के साथ जो चीज़ हमसे दूर हो, वो चाहे इंसान हो या कोई चीज़ हो। अगर दूर होगी तो उसके साथ इस्तेमाल होगा डैट, और अगर पास होगी उसके साथ इस्तेमाल होगा this. Okay, thank you, have a nice day.